जनपद कल्यानी नंदा बुद्ध के भाई नंद की मंदेतर जनपद कल्यानी नंदा अपने काल की अपूर रूप सी थी उसका नाम जन्पद कल्यानी इसलिए पढ़ा था कि उसका रूप, लावन्य और शोभा और श्री समस्थ जन्पद के लिए कल्यानकारी माना जाता था नंद से उसका प्रगार्द प्रेम था और उनसे शादी की आशा में वह फूले न समा रही थी किन्तु जिस दिन वह नंद के साथ परिने सूत्र में बंधने जा रही थी और अपनी शादी की सारी तयारियों को निहार निहार पुलकित हो रही थी ठीक उसी समय उसने नंद को बुद्ध के साथ बुद्ध के भिक्षातन के कटोरे को लिए प्रासाद से बाहर जाते देखा फिर बहुत देर तक उनके लोटने की राह तकती रही देर शाम तक नंद वापिस न लोटे तभी अचानक उसे यह सूचना दी गई कि नंद मी ग्रिहस्त त्याग भिक्षू बन चुके थे इस सूचना से जनपत कल्यानी नंदा को गहरा आघात लगा और वो थोगे